नमस्कार, मैं raajpurohitmadhurji, आप देख रहे हैं astro Tak. नवधा भक्ति की बात कर रहे थे। पहली वीडियो में आपने प्रथम भगति संतन कर संगा, पहली भक्ति की विचारधारा से आप ओतप्रोत हुए, उसे सुने। दूसरी भक्ति क्या है और भक्ति का आचरण क्या है, भक्ति कैसे करें। मनुष्य की अगर निंदा बढ़ रही है, यानी अगर आप अपने जीवन में आप अपने कार्यों को कर रहे हैं तो उसे करते चलिए, और अगर आपकी निंदा बहुत ज़्यादा हो रही है तो उस निंदा से कभी घबराइए मत, क्योंकि निंदा जब जब बढ़ती जाएगी तब सिर्फ आपको अपनी नींद बढ़ाना है। क्या बढ़ाना है? नींद। जब आपकी नींद बढ़ेगी तो निंदा करने वाला व्यक्ति रुकेगा नहीं, वो अनवरत निंदा करता चला जाएगा। लेकिन कहा गया है कि जितनी आपकी निंदा होगी, जितनी आपकी बुराइयां फैलेंगी समाज में, उतना ही ज़्यादा आपका विकास होगा। जब जब सत्य के आचरण को, आवरण को, परिधान को, जब जब एक सही नीतियों को, सही विचारों को लेकर के आप समाज में आगे बढ़ेंगे, तब तब आपका विरोध होगा, तब तब बुराइयां फैलेंगी, तब तब छद्म भेषधारी ऐसे लोग आपको टारगेट करना शुरू करेंगे। इसलिए सदैव स्मरण रहे कि आपके जीवन में इस प्रकार की अनैतिकता यदि व्याप्त होती है तो आपको धैर्य धारण करके आगे बढ़ना चाहिए। ऐसी ही धैर्य को धारण कैसे करें, यानी जब आप धैर्य को धारण करते हैं, पेशेंस को धारण करने चलते हैं, तो पेशेंस, सब्र जो होता है वो काफ़ी टूट चुका होता है। उसका कारण विश्वास जो है बहुत बुरे वक्त से गुजर रहा है। हम किसी व्यक्ति पर, किसी वस्तु पर, किसी स्थान पर विश्वास कर ही नहीं पा रहे हैं, और उसका मुख्य कारण ये है कि जीवन में हमने किसी को गुरु नहीं बनाया, हम अपने माता-पिता का सम्मान नहीं कर पा रहे हैं, हम दूसरों के माता-पिता का भी सम्मान नहीं कर पा रहे हैं। इस धराधाम पर जब जब गऊ, गंगा, गायत्री, स्त्री और गीता, इन सब का सम्मान नहीं होता, तब तब यह संसार तो दुखी रहता ही है। इस संसार में रहने वाले वन्य जीव से लेकर के प्राणी तक वो प्रत्येक संकटों से प्रत्येक क्षण घिरा रहता है। इसलिए सदैव स्मरण रहे कि जब जब जीवन में तमाम प्रकार के संकट आते हैं तो देवताओं के ऊपर आए तो देवता भी किसी देवता की शरण में गए। जब संकट आए तो संकटों को, विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। आपको उस विघ्न को गले लगा करके और साक्षात उसे ईश्वर की शरण में ले जाना है। मतलब आप ये समझिए कि जब आपके ऊपर कोई संकट आ रहा है तो आप उसको अपना मित्र बना लीजिए। एक दिन वह संकट भी पश्चाताप करेगा और क्या कहेगा कि मैं एक गलत स्थान पे आ गया। एक ऐसा व्यक्ति जो सत्य के आवरण को, आचरण को धारण करके वो चल रहा है, उन परिस्थितियों को झेल रहा है, मैं उसे गलत टारगेट करने आ गया। जब ऐसी परिस्थिति को, ऐसे दुखों को लेकर के किसी देवालय में, किसी गुरु के सन्मुख आप जाते हैं तो वास्तव में जानते हैं आपने अपना कल्याण तो किया ही, लेकिन वो जो आने वाली विपत्ति थी, उस विपत्ति की बुद्धि को आपने बदल दिया, उसको पलट दिया। और वह मनुष्य श्रेष्ठ होता है जो रत्नाकर जैसे ऐसे जीव को जब वो अंगुली माल बनता है और अंगुली माल से वो साक्षात जो है वाल्मीकि बन जाता है। तो इसलिए जीवन में ये चीज़ें आप सदैव ध्यान रखें कि आपके साथ यदि कोई समस्या, यदि कोई विपत्ति आती है तो घबराएं नहीं, धैर्य रखें। धैर्य कहाँ से धारण होगा ये दूसरी भक्ति से आप समझिए। दूसरी रति मम कथा प्रसंगा, यानी कि अगर आपने प्रथम भगति संतन कर संगा, पहली भक्ति संतों का संग करना है, तो संतों की संगति से आपको सज्जनता प्राप्त होगी, आप सौम्य होंगे, सरल होंगे, संकटों से मुक्त होंगे, अच्छा सा मार्ग मिलेगा, देवताओं से कनेक्टिविटी आपकी बढ़ेगी, ईश्वर की भक्ति की तरफ आप बढ़ेंगे। लेकिन करना क्या है, हम वहां जाएंगे तो क्या करें? श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम दूसरी रतिमम कथा प्रसंगा। जिन लोगों ने, जिन देवताओं ने, जिन मनुष्यों ने, जिन ऋषियों ने जीवन में उस भक्ति की रसधारा को धारण किया, उनकी कथाओं को श्रवण करें, सुनें, उनके बारे में समझें, चिंतन करें, मनन करें। दूसरे रतिमम कथा प्रसंगा। लेकिन यही कथा जब आप किसी पुस्तक में पढ़ते हैं या किसी ऐसे राहगीर से सुनते हैं या किसी मोबाइल फ़ोन में साउंड में सुनते हैं, तो प्रत्येक जगह मोबाइल साउंड और ऐसे राहगीर आप गुरु नहीं बना सकते। लेकिन जब आप किसी गुरु के मुख से उस कथा का रसास्वादन करते हैं तो वास्तव में वो कानों में जाने वाली आवाज़ एक अमृत की तरह होती है, और जो अमृत आपके कानों से उस आपके जीवन में घोल करके डाला जाता है तो वह तमाम प्रकार के जो अवसाद, जो विष आपके अंदर भरे पड़े हैं, वह विष संपूर्णतः खत्म हो जाते हैं और मनुष्य जो है वो नरसी जैसा बन जाता है। उसके अंदर एक मीरा जैसा गुण व्याप्त हो जाता है कि वह भक्ति की अखंड धारा की तरफ बढ़ जाती है। दूसर रतिमम कथा प्रसंगा। आप संतों के पास जब जाएं तो देवताओं के द्वारा जिस प्रकार से तमाम प्रकार से युद्धों का, तमाम प्रकार से जैसे भगवान कृष्ण महाभारत में खड़े हुए और रथ पर सारथी बन करके अर्जुन को यह बार बार संकेत देते हैं कि यहाँ कोई अपना नहीं है। इस संसार में प्रत्येक जीव, प्रत्येक स्थान, प्रत्येक व्यक्ति या कोई वस्तु, जब जब आप अपना मोह उधर बढ़ाएंगे तब तब मोह जो है वो सदैव पीड़ा का कारक बनेगा।
मोह से मोक्ष की प्राप्ति तक अगर आपको चलना है तो सदगुरु का अनुसरण करना होगा और सदगुरु के अनुसरण करने पर आपको वहाँ सुनने की प्रवृत्ति धारण करनी होगी। जब आप सुनेंगे दूसरे रतिमम कथा प्रसंगा, उन कथा प्रसंगों को सुनेंगे तो वास्तव में जीवन आपका बहुत आह्लादित होगा, प्रेम से आप बहुत ज़्यादा भर जाएंगे। और जब जहाँ प्रेम आता है, जहाँ प्रेम की उत्पत्ति होती है, कहते हैं कि प्रेम जीवन में तमाम प्रकार के अवसादों को दूर कर देता है। अगर आप बहुत कटुभाषी हैं तो आप मृदुभाषी हो जाते हैं। जब जब आप संतों की संगति में जा करके आप उनकी कथाओं को, उनके प्रवचनों को, उनकी बातों का अनुसरण करते हुए अपने जीवन के लक्ष्यों की तरफ आप आगे बढ़ते हैं, तो जिस प्रकार से किसी लक्ष्य को भेदने के लिए केंद्रित होने की आवश्यकता होती है, ऐसे ही जीवन में जब आप अग्रसर हों, अपने पथ पर अग्रसर हों, तो किसी एक ऐसे केंद्र की आवश्यकता होती है जहां से आपका मार्ग सुनिश्चित हो सके। जब आप किसी कार्य क्षेत्र में जाते हैं, कहीं नौकरी करते हैं, तब भी आप एक केंद्र पर रह करके काम करते हैं और उस केंद्र पर जब आप रह करके कार्य करते हैं तो वहाँ से आपको पैसा, पद प्राप्त होता है, उससे आपका भरण पोषण होता है। लेकिन उस भरण पोषण से आप बीमारियां बनाते हैं। और जब यही केंद्र आप गुरु का बनाएंगे और वहाँ से अपने मन मस्तिष्क और अपनी ऊर्जा को आप उसका भरण पोषण करना शुरू करेंगे, तो वास्तव में आपके जो कर्म हैं, जो पाप हैं, जो तमाम प्रकार की बीमारियां हैं, वो भक्ति रूपी औषधि आपके जीवन में आकर के उसे काटने का प्रयास करेगी और फिर आपका जीवन तमाम प्रकार की बाधाओं से मुक्त हो जाएगा। इसलिए सदैव स्मरण रहे आपको कि नवधा भक्ति में दूसरी भक्ति क्या कहती है, सुनने की कला को ले आइए, सुनने की परंपरा को अपने जीवन में धारण करें। जब जब आप सुनने की चेष्टा रखेंगे, कुछ जानने की इच्छा रखेंगे, किसी चीज़ के बारे में आप रिसर्च करेंगे, खोजेंगे, तब तब आपको एक नई चीज़ निकल करके आएगी। इसलिए इस नवधा भक्ति की द्वितीय भक्ति में आपको सुनने की परंपरा को धारण करते हुए अपने जीवन को एक ऐसी दिशा में ले जाना चाहिए जैसे आपको अपने समाज के लिए, अपने राष्ट्र के लिए, इस युग के लिए आपको एक सुंदर सा आयाम स्थापित करना है। उससे बहुत सारे जीवों का, मनुष्यों का, पशुओं का, वन्य जीवों का कल्याण हो सके। सदैव स्मरण रहे आपको कि मनुष्य जब जब गंभीरता को त्यागता है, चंचलता की प्रवृत्ति में जाता है, तो अगर वो धर्म को धारण करके चंचलता की तरफ बढ़ता है तो वो कृष्ण जैसा होता है। अगर वो धर्म धारण करके चंचलता की तरफ नहीं बढ़ता और वैसे ही चंचल रहता है तो वह मनुष्य अपने कर्म से, अपने उस चरित्र से विलुप्त हो जाता है। ऐसे ही अब तीसरी भक्ति और अन्य भक्ति प्रसंगों को जानने के लिए astro tak पर आप हमारे साथ बने रहें। फिर मिलेंगे। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।